हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग यानी कि हमारी पूरी टीम, आपको तो फैकल्टीज और टीचर्स दिखते हैं पर हमारी बैकएंड में बहुत बड़ी टीम है, सब मिलकर आपको यानी कि हमारे के ट्वेल्व के प्यारे बच्चों को जो किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम में किसी भी क्लास में पढ़ते हो, आपको हम प्रोवाइड कराते हैं hundred percent free of cost high quality education, जिनकी मदद से, जिन वीडियोस की मदद से आप अपने पूरे सिलेबस को कंप्लीट कर सकते हैं, हर एक सब्जेक्ट की डिटेल पढ़ाई कर सकते हैं हमारे साथ यानी Magnet Brains की बढ़िया वाली टीम के साथ, है ना। और बढ़िया सारे वीडियोस देखो, क्योंकि हमने सारे वीडियोस प्रॉपरली अरेंज करके रखे हैं आपके लिए कि मैथमेटिक्स के वीडियोस पूरी एक प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, फिजिक्स के वीडियोस पूरी एक प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, किसी भी क्लास की आपको पढ़ाई करनी हो प्लेलिस्ट प्रॉपरली अरेंज करके बनाई गई है, रखी गई है। हिंदी मीडियम के बच्चे निराश ना हो, क्योंकि Magnet Brains Hindi medium YouTube channel आपको प्रोवाइड करा रहा है क्लास सिक्स से लेकर class twelve UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड, ये पांच हिंदी मीडियम के जो बोर्ड्स हैं उनकी क्लास सिक्स से ट्वेल्व तक की hundred percent high quality educational videos. जी हां, Magnet Brains Hindi medium channel पर जाओ, सब्सक्राइब करो और हिंदी मीडियम वाले बच्चे बढ़िया पढ़ाई करो जो सिक्स टू ट्वेल्व इन पांच स्टेट बोर्ड्स में पढ़ाई कर रहे हो। वहां पर भी फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत तगड़ी वाली आपको पूरी टीम मिलेगी, free of cost high quality education वहां प्रोवाइड करा रहे हैं हम। अगर आपको नोट्स या स्टडी मटेरियल या एग्जाम बूस्टर्स या E-Notes, ई बुक्स कुछ भी डाउनलोड करना हो पढ़ाई करने के लिए, बेस्ट पढ़ाई करने के लिए बेस्ट स्टडी मटेरियल, तो आप हमारी वेबसाइट चेकआउट कर सकते हो। क्लास सिक्स से ट्वेल्व इंग्लिश मीडियम, क्लास सिक्स से ट्वेल्व हिंदी मीडियम, दोनों ही मीडियम्स के लिए हमारे पास बेस्ट नोट्स अवेलेबल हैं जो आप डाउनलोड करके मस्त पढ़ाई कर सकते हो और बहुत बढ़िया वाली पढ़ाई कर सकते हो। This side Zeeshan, your maths mentor, आप सभी का स्वागत करता हूं इस अमेजिंग यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है Magnet Brains. आज इस सेशन में, आज इस वीडियो में मेरे प्यारे बच्चे, आज अपन समझेंगे कोसाइन या कॉस, आप कह सकते हो कॉस फंक्शन या कोसाइन फंक्शन की हम समझेंगे आज domain क्या होती है, हम समझेंगे आज range क्या होती है, ग्राफ समझेंगे और टाइम मिला तो पीरियोडिसिटी भी आपको समझा दूंगा कि इन इस फंक्शन कॉस फंक्शन की पीरियोडिसिटी क्या होती है। ठीक है, चलो भाई शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। ये ग्राफ है, अभी ग्राफ पे अपनी बुरी नजर मत डालना, अभी ग्राफ को छोड़ दो, बेसिक्स पढ़ने पड़ेंगे तब हम इस ग्राफ को अच्छे से समझ पाएंगे। चलो आज शुरू करते हैं, ठीक है। <clears throat> डन सर। देखो मेरे प्यारे, बहुत ध्यान से बहुत गौर से समझना, ठीक है। डन सर। देखो बात नंबर एक तो ये है बेटा, पहली बात तो ये है, ध्यान से सुनना सर जी। पहली बात तो ये गाना नहीं गा रहा हूं मैं, नहीं तो तुम लोग सोचो सर गाना गा रहे हो। पहली बात तो ये जो तू है ना। चलो भैया, बात नंबर एक तो ये है सबसे पहले कि अपन समझते हैं कि हम साइन फंक्शन को, सॉरी कॉस फंक्शन को ऐसे लिख सकते हैं, y is equal to cos x, है ना, fx भी करके लिख सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो fx is equal to cos x ऐसे भी लिखा जा सकता है। सर जी बात नंबर एक ये है कि हमें x पे नजर डालनी है, है ना, x पे नहीं मतलब cos x का जो x है उस पे। तो सर जो x है यहां ये बोला जाता है इनपुट रखने का जरिया। क्या बोला जाता है? इनपुट, है ना, we call it as input. Sir जी यहां हम कुछ ना कुछ तो वैल्यू रखते हैं। देखो कोई भी मशीन होती है ना, वो तब काम करती है जब आप उसके अंदर कुछ चीज इनपुट करो, कुछ चीज उसके अंदर डालो, कुछ उसको कमांड दो। कमांड क्या दे सकते हो, इनपुट क्या दे सकते हो, तब तो जाके वो कुछ आउटपुट देगी, कुछ रिजल्ट निकालेगी। ऐसे ही बच्चों फंक्शन भी एक मशीन होती है, है ना, जिसमें अगर आप x की जगह, इस इनपुट की जगह अगर कुछ नहीं डालोगे तो ये आउटपुट भी नहीं देगी। ये ऐसी मशीन है कि आपको इसमें इनपुट में कुछ ना कुछ सिस्टम देना पड़ेगा तब ये आउटपुट देगा। ठीक है, डन सर। तो यहां इनपुट का मतलब हो गया सर x, ठीक है। तो इनपुट x की जगह हम क्या-क्या चीजें डाल सकते हैं उसका सेट, मतलब x में वैल्यूज ऑफ x जो डाल सकते हैं, वैल्यूज बहुत सारी वैल्यूज होती हैं, जो x की जगह हम वैल्यूज ऑफ x यहां पुट कर सकते हैं उसका सेट domain कहलाता है। तो सर हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे domain. और domain क्या होगा बेटा? domain होगा, यहां पर पहले तो domain समझो, domain क्या होगा सर? domain का मतलब है अलाउड वैल्यूज ऑफ x, वो वैल्यूज जो हम यहां पुट कर सकते हैं, अलाउड वैल्यूज ऑफ x का set, values of x, set of allowed values of x, आप कह सकते हो सेट। क्या कह सकते हैं बेटा अपन? Set of allowed values of x. ये अलाउड का मतलब क्या है? अलाउड का मतलब है बेटा ऐसी वैल्यूज जो एक्चुअली आपके फंक्शन को डिफाइंड रहने दें। जैसे मान के चलो मैं आपको एक फंक्शन लिख के दिखाता हूं, f x is equal to one upon x, ठीक है। अब मैंने आपसे कहा बताओ यहां x की जगह अपन क्या-क्या डाल सकते हैं, मतलब domain बताओ, मतलब domain बताओ। अब domain का मतलब क्या हो गया, मतलब x की वैल्यूज का set, set of allowed values of x. अब आप यहां पर x की सारी वैल्यूज डाल सकते हो, आप x की जगह कोई भी रियल नंबर ले सकते हो, बस बस जीरो को छोड़ के, बस जीरो को छोड़ के, क्योंकि बेटा अगर हमने यहां जीरो रख दिया, f यहां x की जगह जीरो रख दिया, तो ये हो जाएगा वन अपॉन जीरो, और बेटा वन अपॉन जीरो हो जाता है not defined. हमारा फंक्शन क्या हो गया, not defined. हमें फंक्शन को not defined होने से बचाना पड़ता है। ऐसी वैल्यूज डालो x की जगह जो फंक्शन को डिफाइंड रहने दे। तो सर हमने क्या बोला, domain, domain मतलब x, x की वैल्यूज का सेट, x कौन कौन सी वैल्यूज हो सकती हैं, सारे रियल नंबर्स हो सकते हैं, बस जीरो को छोड़ दो, एक्सेप्ट जीरो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर है। इसको हटा देते हैं सर, ठीक है, <clears throat> डन। ये समझाने के लिए लिखा मैंने।
तो सर एक बात बताओ, cos x में आप कौन कौन सी वैल्यूज डाल सकते हो, x की कौन कौन सी वैल्यूज डाल सकते हो? तो बात नंबर एक, पहले तो यह समझो कि यहां जो x की वैल्यू डाली जाएगी वो क्या होगी, वो होगी क्या, किस टाइप की होगी। तो सर यहां जो वैल्यू डाली जाएगी वो एंगल्स होंगे। क्या होंगे बेटा जी? एंगल्स। यानी कि cos x की जगह, x की जगह यहां आप एंगल डालोगे, यानी 30 degree, 60 degree, 90 degree, 40 degree, 0 degree, minus 20 degree, जो डालना हो डालो, लेकिन एंगल डलेगा। सर डिग्री में पक्की बात है? नहीं, डिग्री में डाल सकते हो, कोई मना ही नहीं है, लेकिन बेटर होगा कि आप रेडियंस में एंगल इंसर्ट करो इसमें, ठीक है, डन सर। तो सर जी अब बताओ इसका domain क्या होगा? तो बेटा domain यानी कि x की अलाउड वैल्यूज का सेट, काहे का domain of function cos x, ये होता है सर ऑल रियल नंबर्स। बिल्कुल साइन एक्स की तरह होता है, बिल्कुल साइन फंक्शन की तरह होता है। साइन फंक्शन जो है साइन एक्स, वो भी बेटा कहता है कि मेरे अंदर यानी साइन एक्स, एक्स की जगह आप कोई भी रियल नंबर का एंगल लिख दो, कोई भी रियल नंबर का एंगल लिख दो, कोई भी रियल नंबर का एंगल लिख दो। मैं फिर कह रहा हूं ये क्या है बेटा, दिस इज रियल एंगल है ना, रियल नंबर वाला एंगल, रियल नंबर एंगल। और एंगल्स की बात करें रियल नंबर एंगल्स की, तो उसको रेडियंस में लिखना चाहिए। मतलब आप cos x की जगह, आप cos x की जगह, इस x की जगह सर आप, आप यहां पर बहुत बड़ा एंगल 1740 डिग्री लिख सकते हैं। हां सर लिख सकते हैं। सर इस x की जगह हम माइनस का 1440 लिख सकते हैं डिग्री। हां लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। मतलब cos x जो है उस x की जगह आप कोई भी एंगल लिख सकते हो, any real number, any real number वाला एंगल, ठीक है, डन सर, समझ में आ गई। आपको आउटपुट जरूर मिलेगा, you will 100% get an output, ठीक है, आपको आउटपुट जरूर मिलेगा बेटा, आपको बिल्कुल निराशा हाथ नहीं लगेगी, ठीक है, क्लियर है सर, इतनी बात तो क्लियर हो गई। अब आगे बात कर लेते हैं बेटा। सर चलो ये बात हो गई अपने काहे की domain की कि सर जी cos x, यहां लिखता हूं मैं function, function x f x is equal to बेटा जी cos x लिखा। अभी आप ग्राफ पे ध्यान मत दो, बाद में बात करेंगे इसकी थोड़ी देर में, 10 मिनट बाद बात करेंगे, 10 मिनट नहीं 5 मिनट बाद। Cos x लिख लिया सर, ठीक है। तो अपना जो फंक्शन है f, वो कहां से जा रहा है sir, it starts from real number का सेट, मतलब इनपुट जो है वो रियल नंबर होगा, ठीक है। आउटपुट बताओ कहां तक जाएगा, अब ये पता करते हैं सर, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा सर, ठीक है। Let us talk about output कि सर इसमें आउटपुट क्या होता है। तो मेरे प्यारे बच्चे इसको थोड़ा सा अपन शिफ्ट करेंगे।
एक सेकेंड, इसको यहां शिफ्ट करेंगे, ठीक है, यहां शिफ्ट कर लिया। अब सुनो मेरी बात बेटा, ध्यान से सुनना। जी सर, ये जो y होता है ना, इसको बोलते हैं बेटा आउटपुट। क्या बोलते हैं दोस्त? इसको बोलते हैं आउटपुट, है ना। Y या fx, आप कुछ भी कह सकते हो, y या फिर fx, ये आउटपुट हो गया सर, ठीक है। तो आउटपुट क्या होता है दोस्त? Y, ठीक है। अब ये जो आउटपुट होता है, ये कौन कौन सी चीजें आ सकती है, मतलब क्या क्या टाइप की चीजें हमें आउटपुट के तौर पे मिल सकती हैं। तो सर यहां अगर मैं आपसे पूछूं कि मुझे आप सेट बना के दो, set of possible values of y, कि भैया पॉसिबल वैल्यूज ऑफ y, मतलब y जो आउटपुट है उसकी पॉसिबल वैल्यूज क्या क्या हो सकती है, हमें क्या क्या टाइप का आउटपुट मिल सकता है। तो याद रखना साइन एक्स जो साइन फंक्शन था उसी के जैसा यहां आउटपुट यानी range रहेगा। जी हां, अगर मैं सेट ऑफ y की बात करूं, set of values of y, set of values of output, तो I am talking about range. जैसे set of x, set of values of x domain होता है, set of values of y, set of values of output, ये range होता है। तो सर हम काहे की बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं range. काहे की बात कर रहे हैं बेटा? Range. क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। तो range क्या क्या हो सकता है सर? तो ध्यान से सुन लो बेटा, range होता है हमारा, ध्यान से सुन लो, मैं फिर बोल रहा हूं, range होता है हमारा कॉस फंक्शन के लिए माइनस वन से वन। सर ये तो साइन का भी था, बिल्कुल बेटा, जो बिल्कुल देखो तुम लोग को एक बढ़िया सी चीज दिखाता हूं, ठीक है, ध्यान से सुनना। ये साइन फंक्शन है, ठीक है सर। इस फंक्शन के लिए domain क्या था सर? ऑल रियल नंबर्स, ठीक है। और कहां तक गया था, मतलब इसका आउटपुट, इसका range क्या था? इसका range था बेटा माइनस वन से वन, परफेक्ट, ठीक है। प्रीवियस वीडियो में समझाया मैंने। अब अपन बात कर रहे हैं बेटा कॉस एक्स की, ठीक है, कॉस एक्स की, ठीक है। ये फंक्शन है कॉस एक्स, जी हाँ। इस फंक्शन की ध्यान से सुनना, इस फंक्शन की इनपुट यानी domain इनपुट क्या क्या है सर? अभी आपने बताया इसका इनपुट है ऑल रियल नंबर्स, ठीक है सर, आर लिखो ऑल रियल नंबर्स, ठीक है सर। आउटपुट यानी आउटपुट क्या क्या आ सकता है, what is the set of output यानी range. सर अभी range लिखी मैंने माइनस वन से वन, माइनस वन से वन, ठीक है सर। ओ तेरी सर ये तो बिल्कुल सेम है, हाँ बिल्कुल सेम है। साइन और कॉस दो ऐसे फंक्शंस हैं जिनकी domain और range डिट्टो सेम होती है। आपको टेंशन ही नहीं लेनी है दोस्त, आपको टेंशन ही नहीं लेनी है। अगर आप domain और range पढ़ रहे हो साइन और कॉस की, तो आपको तो भैया मुबारक हो, क्योंकि आप बहुत आसा, आसानी से domain और range पढ़ सकते हो, सीरियसली बहुत आसानी से। बात समझ में आ गई? यस सर समझ में आ गई, ठीक है, डन है।
ठीक है दोस्त, बिल्कुल सर समझ में आ गई, हंड्रेड परसेंट आ गई सर समझ में, है ना, समझ में आ गया ना जी सर। चलो अभी अपन आगे बढ़ते हैं। तो बच्चा ये बात हो गई हमारे किसकी, cos x के इनपुट की। इनपुट का सेट ये है बेटा, इनपुट का सेट मतलब ये domain है सर, है ना, domain ऑफ फंक्शन, इसको ऐसे लिख लेते हैं डीएफ। और सर range क्या है, range अपना वही माइनस वन से वन, बस इसके अलावा ये आउटपुट आपको नहीं देगा, ठीक है। तो ये हो जाएगी range ऑफ फंक्शन, ठीक है, क्लियर है? हाँ सर क्लियर है, जल्दी से कॉपी कर लो, मैं इसको इरेज कर रहा हूं, ठीक है। अब मैं आपसे पता क्या, अब आपसे कुछ क्वेश्चंस करूंगा, मैं कुछ प्रश्न करूंगा, ठीक है। नंबर वन, ठीक है सर, cos x, ठीक है, इज इक्वल टू मैंने कहा माइनस टू, ठीक है, क्या ये पॉसिबल है? क्या ये पॉसिबल है? अब देखो आगे सुनना, अब कैसे पता करेंगे ये पॉसिबल है कि नहीं है, ध्यान से सुनना। Cos x में ये x होता है, ये x होता है, ये इनपुट होता है, ठीक है सर, ठीक है। और cos x ये पूरे फंक्शन के सामने जो ना जो नंबर लिखा है ये इसका आंसर है, ये इसका आउटपुट है, ये क्या है सर, ये आउटपुट है, तो इसको अपन ने लिख दिया आउटपुट, ठीक है सर, है ना, इसको अपन ने लिख दिया आउटपुट। ध्यान रखना, यानी कि एक तरह से आप कह सकते हो y is equal to cos x is equal to minus two, तो यहां पर ये y हमको मिल गया, y हमें माइनस टू मिला है, x कुछ ना कुछ होगा हमें पता नहीं है, ठीक है। अब अभी मैंने आपको बताया कि अगर आपका function y is equal to cos x यानी cos function है, तो आपको याद रखना है कि इस टाइप के फंक्शन के लिए जो इनपुट होता है, इनपुट बोले तो जो domain होता है, domain मतलब x का सेट, वो होता है ऑल रियल नंबर्स, मतलब यहां कुछ भी आ सकता है, यहां कोई भी रियल नंबर का एंगल डाल सकते हैं, ये एंगल ही रहेगा, ठीक है सर। और जो आंसर आएगा, जो आपका range होगा, जो आपका आउटपुट होगा, वो बेटा माइनस वन से वन ही रहेगा। इसका क्या मतलब है सर, ये समझाओ। तो बेटा इस पे अपन थोड़ा सा दो मिनट जरा डिस्कशन कर लेते हैं। अगर मैं आपको एक नंबर लाइन बना के दूं, ये मैंने आपको एक नंबर लाइन छोटी प्यारी सी क्यूट सी नंबर लाइन बना के दी, ठीक है, डन। अब इस नंबर लाइन पे मैंने आपको दो नंबर लिखकर दिए, <clears throat> एक दिया माइनस वन, एक दिया प्लस वन। तो ये जो है ना, ये y की वैल्यू है, y की वैल्यू मतलब ये अपना जो है y axis पे दिखाना चाहिए, ठीक है, y axis पे दिखा देते हैं, इसको वर्टिकल कर देते हैं, ठीक है। चलो इसको अपन ने कर दिया वर्टिकल, ठीक है सर। अभी इसको अपन ने वर्टिकल कर दिया, इसको अपन ने ऐसा कर दिया जो कि एक्चुअली नीचे आ जाएगा, ये ऊपर आ जाएगा, तो ये वन हो गया और ये हो गया बेटा अपना माइनस वन, ठीक है। ध्यान से सुनना जी सर। अब मेरा प्रश्न ये है कि अगर x x की बात की जाती तो x axis पे बनाई जाती, पर फिलहाल यहां आउटपुट की बात हो रही है y। आउटपुट मतलब सर यहां आपसे y के बारे में बात की जा रही है कि जो y है, जो आपका फंक्शन है sin x, sorry cos x, y is equal to cos x, उसका आउटपुट क्या आ सकता है, उसका आउटपुट मतलब उसका आंसर जो है वो क्या आ सकता है। तो याद रखना आंसर इसमें से आएगा, आंसर आपका इसी में से आएगा। मतलब आंसर या तो अपना बेटा माइनस वन और वन हो सकता है, या इसके आंसर इन्हीं के बीच में से होगा। यहां से ऊपर आंसर नहीं जाएगा, यहां से नीचे आंसर नहीं जाएगा। समझ रहे हो? मतलब y is equal to cos x एक ऐसा फंक्शन है जिसका ओवरऑल आंसर, जिसका ओवरऑल आउटपुट आपको y is equal to cos x में जो इक्वल टू में माइनस टू दिया गया है, ये टोटली गलत है। माइनस टू आ ही नहीं सकता क्योंकि इसकी वैल्यू cos x की वैल्यू माइनस वन से नीचे नहीं जा सकती है ना। माइनस टू तो माइनस वन के नीचे प्रेजेंट होता है, तो सर माइनस टू नहीं आ सकती, तो ये गलत है। हम क्या बोल देंगे, दिस इज टोटली रॉन्ग, ये बिल्कुल गलत चीज लिखी हुई है। कोई दिक्कत? नो दिक्कत सर, ठीक है, ये बिल्कुल गलत चीज लिखी हुई है। कोई समस्या? नो समस्या सर। ऐसे ही बच्चों एक और चीज लिखता हूं मैं, ठीक है, एक और चीज लिखता हूं जी सर। अब यहां मैंने जैसे सेकंड लिखा, ध्यान से सुनना, कॉस, कॉस, ध्यान से सुनना बेटा, under root minus three degree is equal to something, ठीक है, वाई आ गया। ये पॉसिबल है क्या? ये पॉसिबल है? बिल्कुल नहीं है पॉसिबल, क्योंकि cos x बेटा ये cos x है, ये अंदर जो लिखा हुआ है ये x है, ये बेटा अपना बिल्कुल cos x जैसा लग रहा है। x इनपुट होता, अब इनपुट जो है ना ये एक एंगल होता है और ये एंगल रियल होता। मैं फिर बोल रहा हूं, cos x जो है, जो इनपुट है, ये इनपुट एक रियल नंबर वाला एंगल होता है। मतलब यहां cos x की जगह ये जो भी आएगा एक रियल नंबर होगा। अंडर रूट माइनस थ्री ये एक रियल नंबर नहीं है, तो ये बिल्कुल सरासर गलत लिखा हुआ है, ठीक है। डन है सर? यस सर, समझ गए? बिल्कुल समझ गए सर। अभी मुझे उम्मीद है कि आपको क्लियरली समझ में आ गई होंगी चीजें। डन है? बिल्कुल डन है। अब बात कर लेते हैं सर इनकी पीरियोडिसिटी की, कि cos x जो होता है, जो फंक्शन है cos फंक्शन, ये पीरियोडिक है कि नहीं है, और पीरियोडिक है तो कब पीरियोडिक है, ठीक है। तो यहां मैं हेडिंग लिख रहा हूं बेटा, पीरियोडिसिटी ऑफ फंक्शन cos, है ना, cos function, periodicity of cos function. तो हां, ये बेटा साइन के जैसा पीरियोडिक है। अब साइन क्या है सर? साइन जो होता है ना टू पाई यानी 360 डिग्री पर पीरियोडिक होता है। अब पीरियोडिक क्या है सर, पहले आप तो ये बताओ पीरियोडिक क्या है, पहले तो आप पीरियोडिक की डेफिनेशन क्लियर करो। तो मेरे प्यारे बच्चे, पीरियोडिक का मतलब होता है रिपीट करना, वैल्यू रिपीट करना, वैल्यू रिपीट्स। मतलब सर बताता हूं, सुनो ध्यान से सुनना, ठीक है, सुनो। मैंने तुमसे कहा कॉस, ध्यान से सुनना बेटा, मैंने तुमसे कहा कॉस 45 डिग्री, तो ये क्या होगा सर, वन बाय रूट टू, सबको पता है सर वन बाय रूट टू, ठीक है, ध्यान से सुनना। अब ये 45 डिग्री पे अगर मैं एक ऐसा नंबर सोचूं, एक ऐसा एंगल सोचूं जिसका आंसर वन अपॉन रूट टू ही आए, रिपीट हो आंसर, आंसर रिपीट हो, तो पता क्या होगा, कुछ नहीं करना होता है, कॉस में अपन को 360 डिग्री पे रिपीट होगा, बस कितना, 360 डिग्री पे रिपीट होगा। मतलब अगर मैं इसमें 360 डिग्री ऐड कर दूं तो ये क्या आएगा बेटा, ये आएगा नेक्स्ट अपना, ध्यान से सुनिएगा, नेक्स्ट आएगा अपना बेटा कॉस Cos 45 plus 360, 45 degree plus 360 मतलब 405 डिग्री, है ना। ये भी बेटा अपना वन अपॉन रूट टू ही आएगा, समझे नहीं समझे, है ना। तो मैं सिंपली लिख देता हूं यहां cos 405 डिग्री। अगर कोई आपसे cos 405 डिग्री पूछे तो समझ जाना ये एक्चुअली cos 45 ही है। किसके इक्वल होगा बेटा? Cos 45 के। बिल्कुल, क्यों? जैसे मैं आपसे कहूं, ध्यान से सुनिएगा बेटा, ध्यान से सुनना, ठीक है। अब मैं आपसे कह रहा हूं कि सेवन कॉस 750, मैंने आपसे कहा कॉस 750 डिग्री की वैल्यू बताओ। अब आप डर गए, ओ भाई साहब कॉस 750 कैसे बताऊंगा। सुनो, दिमाग लगाओ, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। मैंने क्या बोला? मैंने बोला 360 डिग्री पे रिपीट होता है, ये 360 डिग्री पे रिपीट होता। मैं बोल रहा हूं साइन भी बेटा 360 पे रिपीट होता है, साइन रिपीट्स एट 2 पाई यानी 360 डिग्री, बेटा cos also repeats at 2 pi यानी 360 डिग्री, ठीक है। आप सुनते जाना, 2 पाई पे रिपीट होता है, मतलब अगर मैं 4 पाई लिख दूं तब भी रिपीट होगा, 2 का डबल 4 है ना, 2 का ट्रिपल 6 पाई इस पे भी रिपीट होगा बेटा, 8 पाई इस पे भी रिपीट होगा, बिल्कुल सेम, बिल्कुल सेम रिपीट होगा। तो सर अगर कॉस 750 की बात हो रही है तो अगर हम थोड़ा सा दिमाग लगाएं कि 750 को मैं लिख सकता हूं 720 प्लस 30, हाँ यार, तो 720 लिखा मैंने प्लस 30 डिग्री लिखा, ध्यान से सुनना, हाँ सर। और थोड़ा सा और दिमाग लगा के मैंने इस पे ध्यान दिया तो यार ये तो 2 इंटू थ्री सिक्सटी है, हाँ यार बिल्कुल सही है। तो मैंने इसको लिख दिया 2 into three sixty, 2 times three sixty plus thirty, है ना, डन सर, बिल्कुल सही। और सर अभी आपने बताया कि, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, अभी आपने बताया कि साइन और cos 2 pi, 4 pi, 3 pi, sorry 2 pi, sine और कॉस की बात हो रही है, 2 पाई, 2 का डबल 4 पाई, 4 का डबल 8 पाई, 6 पाई, इन पर रिपीट करता है। ध्यान से सुनना बेटा, मैं अगर यहां सीधी सीधी सी बात करूं कि साइन और कॉस 2 एन पाई पे रिपीट करता है, 2 एन पाई पे रिपीट करता है, बस बात करता हूं, सुनो बताता हूं, सुनो। मतलब सर साइन और कॉस 2 पाई पे रिपीट करेंगे अगर एन 1 हुआ, अगर एन 2 हो गया तो 2 टू जा 4, 4 पाई पे रिपीट करेगा। अगर एन 3 हो गया तो 3 टू जा 6, 6 पाई पे रिपीट करेगा। अगर एन 4 हो गया तो 8 पाई पे रिपीट करेगा, ऐसा चलता जाएगा। सर ये रिपीटिंग है क्या, इस पे, इस पे डिस्कशन करते हैं बेटा। ये हो गया एन, ये हो गया 2 पाई, एन कुछ भी हो सकता है, तो इसको लिख सकते हैं अपन 2 पाई, इसको लिख सकते हैं 2 पाई और इसको एन प्लस 30।
मतलब ये अगर मुझे मिल गया two pi n, two n pi या टू पाई एन, अगर ये मुझे मिल गया, ये टू पाई हो गया और ये एन हो गया, समझ रहे हो ना? हाँ सर। तो अपन सीधा सीधा कह सकते हैं कि ये जो cos two into three sixty plus thirty है, जो सेवन फिफ्टी को ये अपन ने डिजाइन कर दिया, जो two into two pi, two into two pi के जैसा बन गया two n pi plus thirty, वो कॉस थर्टी के ही बराबर होगा। खत्म हो गई बात, कॉस थर्टी के ही बराबर होगा। ये होता है पीरियोडिसिटी, ये होता है रिपीटेशन, समझ गए? तो इसको पीरियोडिसिटी बोलते हैं। तो कॉस थर्टी क्या होगा बेटा? रूट थ्री बाई टू। तो अगर मैं आपसे कहूं कॉस सेवन फिफ्टी की वैल्यू बताओ, तो आप कॉस सेवन फिफ्टी, सेवन फिफ्टी को तोड़ दो seven twenty plus thirty, seven twenty को तोड़ दो टू इंटू थ्री सिक्सटी, समझ जाओ ये टू पाई हो गया, ये एन हो गया, two pi n, two pi n, two n pi कुछ भी कह दो, प्लस थर्टी, प्लस होना चाहिए, ये याद रखना प्लस होना चाहिए। जैसे ही हमें two pi n plus something मिल गया, समझ जाना साइन और कॉस आसान हो जाते हैं। साइन और कॉस सीधा इस पे अटैक करेंगे, ये भूल जाओ, फिर इसको छोड़ दिया करो, टू एन पाई खत्म। इसको पीरियोडिसिटी बोलते हैं। डन सर। इस पे मैं आराम से एक और अच्छे से लेक्चर दूंगा आपको, एक अलग ही लेक्चर दूंगा, है ना, वो डिटेल में आपको पढ़ाया जाएगा, लेकिन अभी फिलहाल इस पे ही अपन कॉन्सेंट्रेट कर लेते हैं। मैं सोच रहा हूं पीरियोडिसिटी का एक अलग स्पेशल लेक्चर दूंगा। अब बेटा अपनी बात बची है ग्राफ की, तो ग्राफ पे कैसे काम करेंगे सर ये और देख लेते हैं, सो that अपन बढ़िया तरीके से ग्राफ समझ पाए। ठीक है, साइन और कॉस का ग्राफ मेरे प्यारे बच्चे बहुत आइडेंटिकल सा दिखता है, ध्यान से सुन लो, काफी आइडेंटिकल दिखता है, ध्यान से सुनना जी सर। मैं इसको पहले इरेज कर रहा हूं पूरा, ठीक है, डन। बेटा साइन का हम सबसे पहले ग्राफ देखेंगे, ठीक है, साइन का ग्राफ इस पे देखेंगे, फिर साइन के ग्राफ से हम इसके ग्राफ को कंपेयर कर देंगे, सिंपल सी बात है। देखो भैया, सबसे पहले अगर आप साइन का ग्राफ ध्यान से देखो, साइन का graph sine x, y is equal to sine x, तो बेटा आपको पता चलेगा कि सर साइन का जो ग्राफ होता है ना वो pi, two pi, three pi, four pi, five pi, six pi, यानी कि पाई के मल्टीपल्स पे जीरो होता है। मैं बता रहा हूं क्या, सुनते जाओ। देखो रेड कलर से करता हूं, <clears throat> ध्यान से सुनना। जैसे पाई को अपन ने डार्क कर लिया, अभी आप इस ग्राफ को भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, फिर टू पाई को अपन ने डार्क कर लिया, फिर अपन ने थ्री पाई को डार्क कर लिया, फिर अपन ने फोर पाई को भी डार्क कर लिया। नेगेटिव में आओ, माइनस पाई को डार्क कर लिया, माइनस पाई के बाद माइनस टू पाई को डार्क कर लिया, माइनस थ्री पाई को डार्क कर लिया। अब साइन का ग्राफ पता क्या करता है, जिगजैग जाएगा, अपन ने सीख रखा है प्रीवियस वीडियो में। अब जिगजैग जाएगा और बेटा माइनस वन के नीचे नहीं आएगा और वन के ऊपर नहीं जाएगा। ये वन है बेटा और ये माइनस वन है, ठीक है, डन सर। ये है वन, सॉरी ये वन है और ये माइनस वन है, ठीक है। तो माइनस वन के नीचे नहीं जाएगा और वन के ऊपर नहीं जाएगा। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। अब देखो इसको बनाते हैं अपन, ठीक है, ध्यान से देखना। अगर मैं आपसे कहूं इसको बनाओ तो आप कैसे बनाओगे सर? ऐसा।
कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है, कुछ ऐसा बनता है साइन का ग्राफ। तो साइन का ग्राफ अगर तुम ध्यान से देखोगे तो पाई के मल्टीपल्स से होते हुए गुजरता है, पाई के मल्टीपल्स पे वो जीरो होता है। लेकिन अगर वहीं अगर हम y is equal to cos x का ग्राफ देखें जो आपके सामने बना हुआ है, y is equal to cos x का ग्राफ देखें तो ये ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना बेटा, यहां क्या है सर, यहां x की जगह अगर n पाई है, n पाई की जगह बेटा n का मतलब है integer, one pi, two pi, three pi, four pi, five pi, अगर ये n पाई है तो sin x की वैल्यू क्या होगी बेटा, sin x की वैल्यू जीरो होती है, वहां पर ग्राफ x axis को इंटरसेक्ट करेगा, है ना। sin x, जैसे मैं बोल दूं बेटा y is equal to sin x, अब मैंने x की जगह बोला y is equal to sin x की जगह मैं देखो क्या बोल रहा हूं, मैंने कहा कि दोस्त एक काम करो, x की जगह तुम रख दो वन एट्टी डिग्री यानी टू पाई, मैंने कहा टू पाई रख दो। अब बेटा साइन टू पाई की वैल्यू ध्यान रखना जीरो होती है, तो y की वैल्यू क्या आ गई जीरो, y की वैल्यू क्या आ गई जीरो। तो कोऑर्डिनेट क्या बना, कोऑर्डिनेट बना सर x की जगह टू पाई रखा और अपन को y की जगह आउटपुट में जीरो मिल गया, तो टू पाई कॉमा जीरो। अब टू पाई कॉमा जीरो कहां आएगा बेटा, टू पाई कॉमा जीरो यही है, ये है two pi comma zero, this is two pi comma zero. ऐसे ही बच्चों अगर मैंने थ्री पाई रखा यहां तो थ्री पाई से भी साइन थ्री पाई बेटा जीरो आएगा, याद कर लो, रट लो, दिमाग में सेट कर लो, sine pi zero, sine two pi zero, sine three pi zero, sine minus pi zero, sine minus two pi zero, sine minus three pi zero. समझ आ गई बात? यस सर, समझ आ गई बात? यस सर। अब बात कर लेते हैं कॉस की, अब बात कर लेते हैं सर कॉस की। अब कॉस कहां जीरो होता है ये समझो, कॉस कहां पर जीरो होता है ये समझो, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। साइन कहां पर जीरो होता है sir, sine x, sine x zero होता है कहां पर सर, एक्स की जगह अगर एन पाई चलेगा तो, ठीक है। तो हम समझ जाते हैं कि साइन का जो ग्राफ होता है वो जीरो, वो जीरो मतलब एक्स एक्सिस को कहां पर इंटरसेक्ट करता है, पाई, टू पाई, थ्री पाई, ऐसे होते हुए जाता है। देखो ऐसे जाएगा, पाई से निकलेगा, फिर टू पाई से निकलेगा, थ्री पाई से निकलेगा, फोर पाई से निकलेगा, फाइव पाई से निकलेगा, ऊपर वन से ऊपर नहीं जाएगा, इस लाइन से ऊपर नहीं जाएगा और माइनस वन से नीचे नहीं जाएगा। ये साइन की बात हो गई। कॉस की बात कर लें बेटा, तो अगर मैं y is equal to cos x लिख दूं तो ये कहां जीरो होता है बेटा, ये कहां जीरो होता है बेटा, ये जीरो होता है जब x की वैल्यू पता क्या हो, जब x की वैल्यू क्या हो, सुनते जाना जी सर, बहुत इंपॉर्टेंट है सर। ये जीरो होता है जब x की वैल्यू हो odd multiples of, odd multiples of, देखो बताता हूं, odd multiples of pi by two, ये 90 डिग्री पे जीरो होगा।
और 90 डिग्री के ऑड मल्टीपल्स पे जीरो होगा। बताता हूं, सुनो, जैसे जैसे देखो ध्यान से सुनना, ये कहां जीरो होता है आपको पता है, ये कहां जीरो होता है, यहां लिख देता हूं मैं at x is equal to n pi, है ना, at x is equal to n pi, ये तो पता है। अब cos x ये कहां जीरो होता है सर? सर ये जीरो होता है, अभी अपन ने लिख दिया कि जहां पर odd multiples of pi by two हो। बताता हूं सुनो, <clears throat> अगर मैं तुमसे कह दूं बेटा कि x की जगह तुम पाई बाय टू लिख दो या थ्री पाई बाय टू, ये वन पाई बाय टू, देखो वन के बाद क्या आता है ऑड, वन के बाद थ्री आता, थ्री पाई बाय टू लिख दो, थ्री के बाद कौन सा ऑड आता, five, five pi by two लिख दो, five pi by two, five के बाद क्या आता, seven, seven pi by two लिख दो। अच्छा सर बस यही nine pi by two, eleven pi by two, ऐसे चलता जाएगा। सर नेगेटिव में भी तो आ सकता, बिल्कुल आ सकता है नेगेटिव में दोस्त, बिल्कुल आ सकता है नेगेटिव में, देखो नेगेटिव में भी आ सकता है, देखो डॉट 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 माइनस का थ्री पाई बाई टू, क्या बात है सर, है ना, माइनस का थ्री, ओ सॉरी माइनस का थ्री नहीं, माइनस का पाई बाई टू, पहले तो माइनस का पाई बाई टू आएगा, फिर आएगा माइनस का थ्री पाई बाई टू, फिर माइनस का फाइव पाई बाई टू, फिर माइनस का सेवन, ऐसे चलता जाएगा। ये कैसे आता है? एक फॉर्मूला होता है बेटा, two n plus one bracket pi by two, ये होता है। इसमें n की जगह कोई इंटीजर रखोगे तो आपको पता क्या मिलेगा, आपको यही मिलेंगे। अगर आप n की जगह टू रख दो तो टू टू ज़ा four plus one five, five pi by two, देखो ये आ गया फाइव पाई बाई टू। अगर n की जगह आप जीरो रख दो तो two into zero zero, one into pi by two pi by two, तो पाई बाई टू आ जाएगा। अब आप n की जगह माइनस वन रख दो, two into minus one is minus one, minus sorry minus two और प्लस वन माइनस वन, तो minus one into pi by two minus pi by two minus pi by two. तो इन सारी वैल्यूज पे आप कह सकते हो कि cos x क्या होता है, cos x क्या होता है, अगर x इनमें से हुआ odd multiple of pi by two हुआ तो वो जीरो होता है। तो हमें पता चल गया graph of cos x zero से निकलेगा, मतलब x axis को कट करेगा, x axis को कट करेगा। ये y की वैल्यू होती है, cos x रखने पर जो मिलेगा वो y होगा। ये y zero हो रहा है, y zero मतलब याद करो ना, y zero हो जाए तो मतलब x axis पे होगा पॉइंट, है ना। तो अगर मैं आपसे कहूं, अगर मैं आपसे कहूं बेटा कि हमारे पास y is equal to cos x ये फंक्शन है, ठीक है, y is equal to cos x ये हमारे पास फंक्शन है। अब मैंने तुमसे कहा कि बच्चा सुनना गौर से, जी सर, मैंने तुमसे कहा कि x की जगह, ध्यान से सुनो, x की जगह मैंने पाई बाई टू रखा, X की जगह मैंने पाई बाई टू रखा तो बताओ y क्या आएगा? तो सर यहां अगर मैंने पाई बाई टू रख दिया, cos पाई बाई टू मतलब cos 90, तो ये तो जीरो आ जाएगा, तो y कितना आया? जीरो। तो x कॉमा y यानी pi by two comma zero, ठीक है। सेकंड, अब मैंने पाई बाई टू के बदले अब मैंने थ्री पाई बाई टू रखा अगर 270 डिग्री, अब मैंने कहा नहीं यार थ्री पाई बाई टू रखो, तो बेटा याद रखना ये भी जीरो होगा। कॉस जो है वो जीरो कब होता है? पाई बाई टू और पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल्स पे। दिमाग में सेट कर लो, दिमाग में फीड कर लो, ठीक है। तो सर हमें समझ में आ गया कॉस एक्स का जो हमारा ग्राफ बनेगा वो पाई बाई टू से होते हुए निकलेगा। देखो पाई बाई टू से कट करेगा एक्स एक्सिस को, फिर आएगा sir three pi by two पे, फिर आएगा सर फाइव पाई बाई टू पे, फिर आएगा सर सेवन पाई बाई टू पे। ये कहां कट कर रहा है बेटा? ये कट कर रहा है एक्स एक्सिस को odd multiples of pi by two. <clears throat> ये क्या है सर? थ्री पाई बाई टू। ये क्या है सर? ये, ये है फाइव पाई बाई टू। ये क्या है सर? ये सेवन पाई बाई टू, ठीक है। पीछे अगर नेगेटिव में बात करें तो ये क्या है बेटा? ये है माइनस का पाई बाई टू। ये क्या है? Minus three pi by two. ये क्या है? Minus five pi by two. ये minus seven pi by two. ये सब पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल्स हैं। ये है माइनस का पाई बाई टू, ये है माइनस का थ्री पाई बाई टू, ये है बेटा माइनस का फाइव पाई बाई टू, और ये है माइनस का सेवन पाई बाई टू। और भी पीछे जा सकते हैं, पर जितना इन्होंने दिया उतना अपन ने मार्क कर लिया। तो अपन को समझ में आ गया जो ग्राफ है वो odd multiples of pi by two से गुजरेगा, ठीक है। अब कैसे जाएगा? सिंपल है। कैसे जाएगा? बिल्कुल सिंपल है, बहुत ध्यान से सुनना जी सर, बहुत ध्यान से सुनना। <clears throat> अब कॉस एक्स जो है वो जीरो होता है, कॉस एक्स जीरो होता है अगर एक्स ये है, ठीक है। अच्छा, कॉस एक्स वन कब होता है? कॉस एक्स वन कब होता है? सोचो सोचो वन कब होता है। बहुत इजी है बेटा, बहुत इजी है, मैं सच्ची बता रहा हूं। कॉस एक्स याद कर लोगे ना छोटी छोटी चीजें तो मजा आ जाएगा, आप भी कहोगे कि हाँ सर मजा आया। देखो कॉस एक्स ग्राफ से देख के बता दो यार वन कब है। कॉस एक्स जो है अपना वन वो जीरो पर है सर, पहली बात तो जीरो पर है, ठीक है। जब एक्स अपना जीरो होगा या फिर इवन हो, या फिर इवन मल्टीपल ऑफ पाई हो, इवन मल्टीपल ऑफ पाई। देखो जीरो पे है, वन की बात कर रहा हूं बेटा, I am talking about one, तो ये वन है, ठीक है, वन सर ये वन है, देखो टू पाई पे है वन, है ना। फिर ये वन है सर, देखो फोर पाई पे है वन, है ना। फिर देखो ये वन है, माइनस टू पाई पे है वन, देखो माइनस फोर पाई पे है वन। तो हमें समझ में आ गया वन कहां होगा सर। कॉस एक्स वन जो होगा वो होगा zero and zero and zero and even multiples of pi, even multiples of pi.
पाई के इवन मल्टीपल्स पे। मतलब सर ऐसा देखो, माइनस का सिक्स पाई पे होगा बेटा, है ना, माइनस का फोर पाई पे होगा, माइनस का टू पाई पे होगा, है ना, जीरो पे तो होगा ही होगा, ठीक है, फिर टू पाई पे होगा वन, कॉस फोर पाई होगा बेटा वन, कॉस सिक्स पाई होगा बेटा वन, कॉस एट पाई होगा बेटा वन, कॉस टेन पाई होगा बेटा वन, और ये पीछे चलता चला जा रहा है। क्लियर है? हाँ सर। अच्छा, अगर मैं कॉस एक्स को माइनस वन पूछूं कहां होगा, तो माइनस वन नीचे देख लो, माइनस वन देखो माइनस थ्री पाई पे है माइनस वन, ये है ना माइनस वन, माइनस पाई पे, मतलब ऑड मल्टीपल्स पे कॉस एक्स माइनस वन होता है, ऑड मल्टीपल्स पे कॉस एक्स माइनस वन होता है। ग्राफ बन के रेडी हो गया, ग्राफ बन के रेडी हो गया। जी हाँ, देखो ग्राफ बना के दिखाऊं तुमको, अब बिना देखे, बिना देखे ग्राफ बनाता हूं तुम लोग के लिए, ठीक है। ध्यान से सुनोगे समझ में आएगा। इतना जल्दी से कॉपी कर लो, फिर मैं जल्दी से इसको इरेज करके नेक्स्ट पेज पे तुमको ग्राफ कंस्ट्रक्ट करके दिखाता हूं। मैंने इसको कर दिया इरेज, बेटा इधर आ गए अपन, ठीक है, ध्यान से सुनना मेरी बात। जी सर, देखो ये हो गया अपना जीरो, ठीक है, ये हो गया बेटा अपना पाई बाय टू, ठीक है, ये हो गया अपना पाई, ठीक है, ये हो गया थ्री पाई बाय टू, ठीक है, ये हो गया बेटा टू पाई, ठीक है, ये हो गया बेटा अपना फाइव पाई बाय टू, ठीक, ठीक है, ये चलता जा रहा है, है ना। पॉइंट्स भी डार्क कर लेते हैं अपन, क्योंकि एक्स एक्सिस पे अपन क्या देते हैं बेटा, एक्स पे क्या, एक्स का मतलब क्या होता है, इनपुट एंगल, ठीक है। अब यहां नेगेटिव बना लेते हैं बेटा, ये हो गया माइनस पाई बाय टू, ये हो गया बेटा माइनस पाई, ये हो गया बेटा minus three pi by two, और ये हो गया बेटा माइनस का टू पाई, ये हो गया माइनस का फाइव पाई बाय टू, माइनस का five pi by two. Done है? यस सर। अच्छा ऊपर क्या करेंगे, ऊपर सर वन और माइनस वन लिख दो, बस यहां वन लिख दो काफी है, और यहां माइनस वन लिख दो काफी है, बस खत्म। तो ये हमें काफी अपन को कॉस एक्स दे देगा। आप सुनते जाना, <clears throat> ध्यान से सुनो, कॉस एक्स जीरो कब होता, सोचो दिमाग लगाओ, कॉस एक्स जीरो कब होता सर, कॉस एक्स जीरो होता है two n plus one bracket pi by two पे। अगर एक्स की वैल्यू ये हुई तो कॉस अपना जीरो हो जाएगा, है ना, कॉस अपना जीरो हो जाएगा, याद रखो। At x is equal to, नीचे लिखते हैं, at x is equal to two n plus one pi by two. क्या है मतलब इसका, इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ अगर x की value odd multiples of pi by two हुई तो, काहे की वैल्यू, अगर x की value odd multiples of pi by two pi by two हुई तो, मतलब अगर अपन ने x की जगह, x की जगह क्या लिया बेटा, पाई बाय टू लिया, ठीक है, पाई बाई टू के बाद अगर हमने थ्री पाई बाई टू ले लिया, मतलब ऑड पाई बाई टू, देखो ऑड पाई बाई टू, अगर हमने फाइव पाई बाई टू ले लिया ऑड पाई बाई टू, है ना। अगर हमने बेटा आगे चले गए, है ना, आगे चले गए, समझ रहे हो ना, यस सर। तो ये odd multiples of pi by two पे जीरो होता है। जल्दी से odd multiples of pi by two को बेटा अपने मनचाहे कलर से पेंट कर दो। तो odd multiples of pi by two, देखो ये हो गया पाई बाई टू, ये हो गया थ्री पाई बाई टू, ये हो गया फाइव पाई बाई टू, ये क्या हो गए, ये odd multiples of pi by two हो गए, ठीक है सर। यहां से जो ग्राफ है ना वो कट करेगा, यहां एक्स एक्सिस को कट करेगा। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट, इतनी बात हो गई क्लियर, यस सर। अब तो सुनते जाओ, अब बताओ कॉस एक्स जो है माइनस वन कब होता है या प्लस वन, चलो हटाओ, कॉस एक्स बेटा जी प्लस का वन कब होता है, प्लस वन, माइनस वन नहीं पूछा मैंने, I have not asked you minus one. तो sir ji cos x minus one कब होता है, जब, ध्यान से सुनना, जब x अपना जीरो हो, जब x क्या हो, जीरो। पहली बात तो x zero हो, ठीक है, माइनस वन, सॉरी वन, तो वन होगा बेटा जीरो पे। दूसरी चीज ध्यान से सुनो सर, वन होगा अपना पाई पे, वन होगा अपना टू पाई पे, वन होगा अपना थ्री पाई पे, नहीं समझे मतलब वन जो होगा ना कॉस एक्स का ग्राफ वो होगा वन जीरो पे and and x is equal to even multiples of pi, even multiples of pi, even multiples of pi, pi के इवन मल्टीपल्स, मतलब सर, मतलब ऐसे देखो, मतलब ऐसा, ये इसकी बात हो रही है, x is equal to zero, ठीक है, टू पाई, ठीक है, फोर पाई, ठीक है, सिक्स पाई, ठीक है, डॉट डॉट डॉट, पीछे भी जा सकते हैं, minus two pi, minus four pi, minus six pi, ये भी आएगा, ठीक है। तो इनको एक काम करो, अलग कलर से अपन कर देते हैं, ठीक है। <clears throat> अब सुनते हैं ना, जब मैंने जीरो रखा तब आएगा जीरो कॉमा वन, जब मैंने टू पाई रखा तो टू पाई रखने पर कॉस टू पाई रखने पर आंसर आएगा वन, ठीक है। जब मैंने बेटा फोर पाई रखा तो आंसर आएगा वन, वन आएगा सबका आंसर, सही बात है। ये कोऑर्डिनेट्स कहां आएंगे बेटा, ये कोऑर्डिनेट्स यहां आएंगे, देखो जीरो कॉमा वन, ठीक है, दूसरा है two pi comma one, two pi कहां है, two pi comma one, sir ये आएगा टू पाई कॉमा वन, ठीक है, है ना, पाई कॉमा वन भी आएगा बेटा, ठीक है, ये भी आएगा, रुक जाना, ओ रुक जा रुक जा रुक जा, हाँ टू पाई कॉमा वन भी आ गया, ठीक है, डन सर। फिर उसके बाद बेटा फोर पाई कॉमा वन उधर चला गया, इधर छोड़ो, इसके बाद आ जाएगा अपना टू पाई माइनस का टू पाई, ये आ जाएगा, ठीक है, डन है सर, यस सर <clears throat> done. अब अगर नेगेटिव की बात करूं मैं कि भैया नेगेटिव बताओ, भैया नेगेटिव बताओ, अगर मैं आपसे कहूं कि मुझे कॉस एक्स की वैल्यू माइनस वन चाहिए तो एक्स की क्या वैल्यू होनी चाहिए, एक्स का क्या इनपुट होना चाहिए, तब यहां पर जो एक्स हम रखेंगे वो होगा बेटा, ध्यान से सुन लो, माइनस का नेगेटिव, ध्यान से सुनना, नेगेटिव नहीं, odd multiples of pi, odd multiples of pi, odd multiples of pi मतलब माइनस पाई, पाई ये ऑड है, थ्री पाई, फाइव पाई ये ऑड है बेटा, है ना, minus three pi, minus five pi, ये सब चलते जा रहे हैं, ठीक है, डन है, यस सर। तो माइनस ये क्या होगा, देखना ध्यान से सुनना सर, अगर मैंने x की जगह, x की जगह ये रखा माइनस पाई फाइव पाई, तो आउटपुट आएगा माइनस का वन, है ना, यस सर। अगर मैंने माइनस का थ्री पाई रखा तो आउटपुट आएगा माइनस का वन, सब माइनस का वन देंगे। अगर मैंने यहां पर पाई रखा, माइनस पाई रखा तब भी माइनस वन, अगर मैंने पाई रखा, पाई रखा तब भी माइनस वन। तो इन पॉइंट्स को यहां पर लोकेट करो, ठीक है सर, लोकेट कर देते हैं। तो माइनस फाइव पाई तो है नहीं है, थ्री पाई भी नहीं है, अपन को माइनस पाई से लेना पड़ेगा। तो ये आएगा बेटा यहां, ये आ जाएगा माइनस पाई माइनस वन, ठीक है, डन सर। और क्या आएगा, pi minus one, pi minus one यहां आ जाएगा, ठीक है, ये आ जाएगा यार, यहां पर तो बना ही नहीं पाएंगे अपन, ठीक है, बस इतने ही बना लो, काफी है। बस जब इतने बन जाएं, जब इतने बन जाएं तो बेटा अब इसको जोड़ दो। नाउ जस्ट ज्वाइन देम। कैसे ज्वाइन करेंगे ध्यान से सुनो, थोड़ा कर्व में ज्वाइन करना। लो भैया सर ये कर्व बन गया, ये कर्व बन गया, ये कर्व बन गया, ये कर्व बन गया, ये हो गया, ठीक है, डन। और ये हो गया सर, ये हो गया, ये हो गया, यहां से गए, यहां से गए, यहां से गए, और ये लो भैया ग्राफ बन गया। काहे का, कॉस एक्स का ग्राफ बन गया आपके सामने, रेडी है, लो खत्म। बस आपको तीन चीजें पता होनी चाहिए कि कॉस एक्स जीरो कब है सर जी, two n plus one pi by two पे कॉस एक्स जीरो होता है, मतलब पाई बाय टू के ऑड इंटीजर्स, ऑड मल्टीपल्स पे, पाई बाय टू के ऑड मल्टीपल्स पे, मतलब pi by two, three pi by two, five pi by two, minus pi by two, minus three pi by two, minus five pi by two, इन पे जीरो होता है। डन। कॉस एक्स वन कब होता है? वन बेटा माइनस वन की नहीं, अभी मैं वन की बात कर रहा हूं। वन कब होता है? वन होता है जीरो पे, कॉस जीरो पे इज इक्वल टू वन, और, और बेटा जी इवन मल्टीपल्स ऑफ पाई, मतलब कॉस जीरो पे तो होता ही है जीरो, कॉस जीरो पे जीरो होगा। Cos even multiples of pi मतलब cos two pi, cos two pi सीधा टू पाई पे जीरो हो जाएगा, वन हो जाएगा। Cos four pi, cos six pi, इन पे होता है कॉस वन, इन पे कॉस एक्स होता है वन, अगर एक्स की जगह आप इवन मल्टीपल्स ऑफ पाई रखोगे। अगर आप एक्स की जगह ऑड मल्टीपल्स ऑफ पाई रखोगे तो कॉस आपको माइनस वन देगा, तो माइनस वन पे भी अपन ने मार्क कर लिया है ना, पाई पे, पाई पे देखो ऑड है ना, पाई क्या है सर, ये ऑड है वन पाई है ना। माइनस पाई क्या है सर, ये भी ऑड है, माइनस वन, वन एक ऑड होता है, तो देखो माइनस वन पे, माइनस वन पाई पे माइनस वन है ना, पाई पे माइनस वन। ऐसे ही बच्चों अगर मैं पूछूं, मैं पूछूं नेक्स्ट किस पे होगा माइनस वन, तो थ्री पे होगा।
वन पाई है, टू पाई छोड़ दो, टू पाई तो इवन है, थ्री पाई, अब थ्री पाई यहां है नहीं है, नहीं तो मैं थ्री पाई आपको करके दिखाता। क्लियर है? हाँ सर। तो बेटा इतना ही है अपना, और I hope कि आपको समझ में आ गया होगा ग्राफ। अब लर्न कर लो इस ग्राफ को, जल्दी से सेशन को खत्म करते हैं ताकि अपन टेन पर पहुंच पाए। I hope आपको ये सारा को समझ में आ गया होगा। सेशन को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। ऐसे ही बेटा बढ़िया तरीके से पढ़ते रहो। नेक्स्ट सेशन जो आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेगा वो टेन का होगा, यानी टेन एक्स, फिर कॉट एक्स, फिर सेक एक्स, फिर कोसेक एक्स। ठीक है, तो धीरे धीरे ऐसे ही कंप्लीट करते जाएंगे दोस्त, कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से पढ़ेंगे। I hope आपको सेशन अच्छा लगा होगा। Magnet Brains ऐसे ही आपको प्रोवाइड कराता रहेगा hundred percent free of cost high quality education. और बेटा पूरा कोर्स आप फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हो हमारे वीडियो से, हमारे यूट्यूब चैनल पर आकर। इसी के साथ मेरे प्यारे बच्चे जो हिंदी मीडियम में पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए भी बढ़िया वाली अपॉर्चुनिटी है। जैसे इंग्लिश मीडियम के बच्चे, CBSE board English medium K twelve kindergarten से क्लास ट्वेल्व वाले बच्चे free of cost high quality education इस चैनल के द्वारा पा सकते हैं, पढ़ सकते हैं अच्छी क्वालिटी एजुकेशन। ऐसे ही हिंदी मीडियम वाले बच्चे जो सिक्स्थ क्लास से ट्वेल्थ क्लास में पढ़ाई कर रहे हैं, हिंदी मीडियम में है, UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board या दिल्ली बोर्ड, पांच स्टेट बोर्ड्स अगर हैं, आप किसी भी स्टेट बोर्ड से पढ़ रहे हो, बेस्ट वाली पढ़ाई करनी है अगर आपको, तो बच्चों आप लोग हमारे Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जा सकते हो, बढ़िया वाली पढ़ाई कर सकते हो, क्योंकि वहां पर भी high quality education free of cost आपको प्रोवाइड कराई जा रही है। नोट्स या स्टडी मटेरियल अगर आपको डाउनलोड करना है, if you want कि आप एग्जाम बूस्टर्स, नोट्स किसी भी सब्जेक्ट्स के डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आप हमारी वेबसाइट या एप्लीकेशन पर विजिट कर सकते हैं। वेबसाइट है www.magnetbrains.com। एप्लीकेशन आपको गूगल प्ले स्टोर से मिल जाएगा। बेटा आपको ग्रैब ई नोट्स पे क्लिक करना होगा, उसके बाद अपना मीडियम सेलेक्ट कर लेना, क्लास सेलेक्ट कर लेना, सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना, डाउनलोड कर लेना बढ़िया वाले नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then happy learning, take care, bye.